Hey hi everyone, Aakanksha here. आज बात करते हैं स्पाइरल इफेक्ट के बारे में। ये दो तरीके का होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव। सबसे पहले बात करते हैं नेगेटिव के बारे में। जब कोई भी थॉट, इमोशन या एक्शन बार बार लगातार हम अपने माइंड में रिपीट करते रहते हैं तो उसको नेगेटिव स्पाइरल इफेक्ट बोलते हैं। इसमें हमेशा हमें हर टाइम यही लगता रहेगा कि हमारी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। तो अब इसको सॉल्व कैसे करें? सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल है। इसका सॉल्यूशन है सेल्फ अवेयरनेस या सेल्फ कॉन्शियसनेस। आपको सबसे पहले तो ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि आपके थॉट्स को नेगेटिव से पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है। आपको अपने माइंड को ये सिग्नल देना पड़ेगा कि no matter what, I have to keep on growing, I have to keep on improving, no matter what this situation is. जब बार बार लगातार किसी भी प्रॉब्लम में आप अपने माइंड को ये सिग्नल देते रहोगे कि हमें हमेशा इम्प्रूव करते रहना है, तो आप पॉजिटिव स्पाइरल इफेक्ट को अचीव कर लोगे, जैसे मैंने भी आज किया। Thank you so much Neha ma'am for amazing knowledge. Thank you.